Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi medium. मेरा नाम है अवनीश त्रिपाठी। तो कक्षा 12 अर्थशास्त्र का जो एक इंपॉर्टेंट पार्ट है व्यष्टि अर्थशास्त्र, जिसे कहते हैं Micro Economics, उसी इंपॉर्टेंट पार्ट का चैप्टर नंबर वन और उसका एक महत्वपूर्ण और सबसे आखिरी टॉपिक अवसर लागत आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसको अंग्रेजी में कहा जाता है Opportunity Cost। तो अवसर लागत क्या है, सीमांत अवसर लागत क्या है, ये दो महत्वपूर्ण बातों की चर्चा करेंगे। एक छोटा सा लेकिन महत्वपूर्ण टॉपिक है, जरूर बने रहिएगा। एक बात का और ध्यान रखिएगा कि Magnet Brains Hindi Medium एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पर आप घर बैठे कक्षा सात से बारह तक की सारी शिक्षा बिल्कुल निःशुल्क पाते हैं। यहां एक या दो चैप्टर्स पढ़ने के बाद कोई पेड सब्सक्रिप्शन नहीं लेना पड़ता, न किसी डिस्काउंट कूपन कोड या किसी ऑफर की जरूरत पड़ती है। तो इसी महत्वपूर्ण जानकारी के साथ स्टार्ट करते हैं आज का ये महत्वपूर्ण वीडियो और समझते हैं कि अवसर लागत क्या है, Opportunity Cost क्या है। देखिए, एक बहुत सिंपल लाइन यूज की जाती है कि Opportunity Cost इज, ध्यान से समझिएगा, opportunity cost is opportunity lost, opportunity cost is opportunity lost, यानी जो अवसर लागत है या अप, ये Opportunity Cost, ठीक है ना, जो अवसर लागत है वो क्या है, जो अवसर खो गया उसके बारे में बताता है। आ रही बात समझ में? यानी जो अवसर आपने लूज कर दिया वो आपका अवसर लागत है। एग्जाम्पल कैसे, फिर तो हम समझते हैं इंपॉर्टेंट बातें। लेट सपोज आपको किसी ने बोला कि भैया एक आपके पास जॉब है टीचर की और आपको मिलेंगे फोर्टी थाउजेंड रुपीज। एक आपके पास जॉब है लेट सपोज रिसर्च स्कॉलर बनने की मान लीजिए, या एक ऑप, ऑप, ऑप्शन है आपके पास रिसर्च स्कॉलर, ठीक है, और वहां आपको मिलेंगे फिफ्टी थाउजेंड। और एक आपके पास जॉब है कि आप गवर्नमेंट एडवाइजर बन जाइए, यानी गवर्नमेंट को एडवाइस करिए, और यहां आपको मिलेंगे एट्टी थाउजेंड। तो आप क्या करेंगे, आप एट्टी थाउजेंड की जॉब का पकड़ेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है, है ना। ऐसा भी अब देखिए यहां पर जब आप एट्टी थाउजेंड की जॉब पकड़ेंगे तो आपको ये बेस्ट ऑप्शन फिफ्टी थाउजेंड वाला छोड़ना पड़ेगा। ऐसा भी हो सकता है कि ये फिफ्टी थाउजेंड वाले जॉब में आपको इंटरेस्ट ज्यादा हो, लेकिन अब आपका बेस्ट ऑप्शन अपने आप को यूज करके सबसे ज्यादा प्रोडक्टिविटी आप एट्टी थाउजेंड वाले से निकालेंगे। तो जो आप बेस्ट ऑप्शन छोड़ते हैं फिफ्टी थाउजेंड, ये आपका अपॉर्चुनिटी लॉस्ट हो गया। मतलब एक सबसे बेहतर ऑप्शन के लिए, ज्यादा उत्पादन के लिए जो आपने एक वस्तु छोड़ दी, एक, एक दूसरी ऑप्शन को जो छोड़ दिया, वो जो उसकी जो लागत होती है वो Opportunity Cost या अवसर लागत कहलाती है। ये इसकी वैल्यू के टर्म्स में भी होगा और जो आपका मोरल या एथिकल इसके साथ जुड़ाव होगा वो भी एक साइकोलॉजिकल जो लॉस है वो भी इसमें आप इंक्लूड कर सकते हैं। खैर नंबर्स में ज्यादा बात होती है। तो सबसे बेस्ट ऑप्शंस को तलाशने के लिए जो बाकी दूसरा बेस्ट ऑप्शन आपने छोड़ा है, ये आपकी अवसर लागत होती है। अब इकोनॉमी में क्या होती है, हमने शुरू में भी इसके पहले के टॉपिक्स में भी देखा, जब हम उत्पादन संभावना वक्र कर रहे थे, प्लीज पहले के टॉपिक्स जरूर देख लीजिएगा, ये सबसे आखिरी टॉपिक है इस चैप्टर का।
उसमें हमने देखा कि ये डिसाइड करना पड़ता है इकोनॉमी में कि भैया दो तरह की वस्तुएं रहती हैं। देखिए यहां समझ लीजिए, बाकी तो चीजें लिखी हुई हैं। एक होती है उपभोक्ता वस्तु, एक क्या है, उपभोक्ता वस्तु है, जिसको अंग्रेजी में कहते हैं कंज्यूमर गुड्स, ठीक बात, जिसमें रोटी, कपड़ा, मकान, ब्रेड, आटा, सारी चीजें हैं जो आपको रोज यूज पड़ेंगी। एक होती है उत्पादक वस्तु या पूंजी, पूंजीगत वस्तु, कैपिटल गुड्स या प्रोड्यूसर गुड्स, जिसका इस्तेमाल आगे के प्रोडक्शन के लिए किया जाता है, जिसमें ईंट, सीमेंट, है ना, सरिया, स्टील, आयरन, ये सारी चीजें आएंगी। अब आपको क्या करना पड़ता है, दोनों में से चूज करना पड़ता है। मान लीजिए उपभोक्ता वस्तु है गेहूं, एग्जाम्पल के लिए, और यहां मान लीजिए आपने कह दिया कि सीमेंट, ठीक, ये दो चीज है। अब आपको क्या करना है, अच्छा आपके पास मान लीजिए लेट सपोज भूमि, जो आपके उत्पादन के साधन है वो क्या है, वो तो बिल्कुल सीमित है, वो क्या है, एकदम लिमिटेड है। तो अगर भूमि एक हेक्टेयर, एक हेक्टेयर, ये तो बदलेगी नहीं। मान लीजिए आप पूरी भूमि का इस्तेमाल करके 10 क्विंटल गेहूं उगाते थे और सीमेंट में आपने क्या किया, जीरो उगाया, क्योंकि आपको यह लगा कि भैया हम पूरे जमीन का इस्तेमाल गेहूं बनाने में करेंगे। फिर आपको लगा कि नहीं, हमको थोड़ा सा सीमेंट भी बनाना पड़ेगा, तो हमको इसी जमीन में थोड़ी सी क्या करनी पड़ेगी, जगह सीमेंट फैक्ट्री के लिए देनी पड़ेगी। तो आपने कहा चलिए भाई हम 8 क्विंटल ही गेहूं उगाएंगे, जो बची जमीन होगी उसमें सीमेंट मान लो हम बना लेंगे। तो लेट सपोज आपने यहाँ पे 2 किलो जो है 2 टन सीमेंट बनाने शुरू किए, इसको और कम किया और जगह छोड़ी, ये 4 होने लगा। तो बेसिकली क्या हुआ, आपको एक का प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए इसका प्रोडक्शन तेजी से घटाना पड़ेगा, और जितना आप घटाएंगे, मान लो 10 और 0 यहां, ये जो अवसर लागत होगी यहां लिख लीजिए आप, avsar lagat. तो मान लीजिए यहां तो कुछ नहीं है, लेकिन यहां 10 से यहां आपको 2 बढ़ाने के लिए ये 2 घटाना पड़ रहा है, तो 2 जो आपने कम किया है ये उसका अवसर लागत हो जाएगी। फिर यहां पे 2 बढ़ाने के लिए 2 कम करना पड़ा है, ये आपकी अवसर लागत हो जाएगी। हालांकि जितना बढ़ाना होता है उसे तेजी से यहां घटाना पड़ता है, लेकिन एक मैं आपको अवसर लागत का कंसेप्ट समझा रहा हूं कि जैसे जैसे आप बढ़ाएंगे, इसका, इसका अगर आप फिगर एक दूसरा बना लें तो आपको एक और चीज समझ में आ जाएगी। सो लेट सपोज ये 10 है, 8 है, फिर आपको 4 हो सकता है 0 करनी पड़े, यहां 0 थी, 1 2 3, है ना, ये 3 आपको एक एक बढ़ाने के लिए इसकी ज्यादा अमाउंट छोड़नी पड़ती है। तो ये आपका अवसर लागत है, यानी एक वस्तु के उत्पादन को बढ़ाने के लिए ये आपको छोड़ना पड़ रहा है, और जितना आप छोड़ते हैं उसको सीमांत अवसर लागत कहते हैं। देखिए सीमांत अवसर लागत ही अवसर लागत का मुख्य बात है जो आपको समझना है। अवसर लागत तो एक कंसेप्ट है, अवसर लागत का मतलब यह है, एक सीधी सी बात है कि अगर आपको एक का उत्पादन बढ़ाना है तो दूसरे को घटाना पड़ेगा। उसके बाद वर्ड आता है सीमांत अवसर लागत, यह भी इसको समझते हुए चलिए। सीमांत avsar lagat, ठीक है, सीमांत अवसर लागत को यहां समझते हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बात को समझिए। सीमांत अवसर लागत बहुत महत्वपूर्ण बात है, ये ध्यान दें, जिसको बोलते हैं marginal opportunity cost. एक चीज ध्यान रखिए, Economics में मार्जिनल या सीमांत वर्ड बहुत महत्वपूर्ण है। सीमांत वर्ड जुड़ा होता है एक, एक शब्द के साथ, एक अतिरिक्त, यह शब्द जुड़ा रहेगा, एक अतिरिक्त, मतलब अंग्रेजी में कहते हैं वन एडिशनल। अच्छा, इसका मतलब क्या हुआ, यहां से समझ लीजिए, इसका मतलब क्या हुआ, ये देखिए, एक एक्स्ट्रा प्रोडक्शन करने के लिए, एक एडिशनल प्रोडक्शन करने के लिए, एक अतिरिक्त प्रोडक्शन करने के लिए इसमें कुछ कमी करनी पड़ रही है कि नहीं कर रही है। दोबारा, एक अ-, दूसरे वस्तु की एक अतिरिक्त यूनिट को बढ़ाने के लिए, पहले जीरो थी उसको एक एक्स्ट्रा करना है, तो यहां पर क्या करना पड़ रहा है, दो को छोड़ना पड़ रहा है। ये सीमांत वर्ड है, यूज कर लीजिए, सीमांत अवसर लागत। ये जो दो वो वर्ड त्याग कर रहा है उसी को सीमांत अवसर लागत कहते हैं। अरे बस समझ में, यानी in order to increase one additional unit of cement you have to sacrifice two units of wheat या गेहूं, वही सीमांत अवसर लागत है। किसी दूसरे वस्तु की एक अतिरिक्त इकाई का उत्पादन करने के लिए पहली वस्तु की त्यागी गई जो कीमत या लागत है या उसकी जो मात्रा है उसको सीमांत अवसर लागत या marginal opportunity cost कहा जाता है। दोबारा फिर यहां भी एक अतिरिक्त बढ़ाना है तो यहां इसको चार छोड़ना पड़ेगा, ये चार जो वो छोड़ रहा है ये सीमांत अवसर लागत है। फिर यहां भी जो एक अतिरिक्त उसको बढ़ाना है तो यहां उसको पूरा चार छोड़ना पड़ रहा है, तो ये चार, ये क्या है, ये सीमांत अवसर लागत है। इसको चाहे तो आप ऐसे भी कर सकते हैं, दस से आठ, आठ से पांच, पांच से एक, तो यहां पे हो जाएगा दो से तीन और तीन से चार, है ना। तो ये क्या है, ये बढ़ती हुई सीमांत अवसर लागत है, इंक्रीजिंग marginal opportunity cost का जो फॉर्मूला होता है। दोबारा समझ लीजिए, अवसर लागत और सीमांत अवसर लागत क्या है। अवसर लागत का मतलब सीधी बात, एक को बढ़ाना है तो दूसरे का त्याग करना पड़ेगा, वो त्यागी गई जो कीमत या मात्रा है वो अवसर लागत कहलाएगी। अब एक अतिरिक्त उत्पादन के लिए आपको जितना एग्जैक्ट त्याग करना पड़ रहा है वो कहलाता है सीमांत अवसर लागत। समझ गए बात? यानी अवसर लागत एक कॉन्सेप्ट है कि भैया अगर आपको एक अगर सीमित साधन है, तकनीक में कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है, तो एक व्यक्ति एक अगर दूसरे वस्तु का उत्पादन बढ़ाना है तो पहली वस्तु का उत्पादन का त्याग आपको करना पड़ेगा। ठीक, अब सवाल यह आता है कि अगर एक एक्स्ट्रा बढ़ाना है तो जितना वो त्याग करेगा, जितना उसके लिए वो सेक्रीफाइस करेगा, वो होगा सीमांत अवसर लागत। ठीक है, तो यहां आपको ये वर्ड समझ में आ गया होगा। अब इसको एक बार देख लेते हैं।
कि उत्पादन संभावना वक्र पर जब हम एक सिरे से दूसरे सिरे की ओर चलते हैं तो वस्तु का उत्पादन बढ़ने पर दूसरी वस्तु के उत्पादन में कमी हो जाती है। ठीक, दूसरे शब्दों में एक वस्तु का उत्पादन बढ़ाने के लिए दूसरी वस्तु का त्याग करना पड़ता है। बिल्कुल ठीक बात है। पीपीसी हमने पीपीसी कर इसके पहले वाला टॉपिक यही देखा था ना, ऐसा पीपीसी कर बनाया था। तो यहां मान लीजिए गुड एक्स, यहां मान लीजिए गेहूं है और यहां मान लीजिए सीमेंट है। तो हमें क्या, हमने क्या देखा था, एक वस्तु को बढ़ाने के लिए दूसरे को कम करना, इस, इसकी यूनिट यहां से यहां बढ़ाने के लिए इसको कम करके नीचे लाना पड़ रहा है। तो ये यही जो कम करना पड़ता है वो अवसर लागत कहलाती है। अर्थव्यवस्था की दृष्टि से एक वस्तु की अतिरिक्त मात्रा की अवसर लागत दूसरी वस्तु की त्याग की गई मात्रा होती है। ठीक बात है। यानी अगर एक वस्तु की आप का उत्पादन करना चाहें तो उसका जो अवसर लागत होगा वह कितना होगा, जितना आप पहली वस्तु छोड़ चुके हैं। वास्तव में अवसर लागत का विचार साधनों की सीमितता से उत्पन्न चयन की समस्या पर आधारित है। वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट, यानी लिमिटेड रिसोर्सेज हैं आपके पास, लिमिटेड रिसोर्सेज से जो प्रॉब्लम ऑफ चॉइस है, जो प्रॉब्लम ऑफ चॉइस बन के आ रही है, यही अवसर लागत है। देख लीजिए ना, यहां पर आपके पास ये भूमि लिमिटेड है, साधन एकदम लिमिट है, वो एक से दो हेक्टेयर नहीं होगा। तो इसके लिए आपको गेहूं और सीमेंट में चूज करना पड़ रहा है कि किसको बढ़ाएं किसको घटाएं। यही जो चयन वाली बात है वो सब टोटल अवसर लागत को लेकर आती है। So this is very much important. अब अवसर लागत के बारे में कुछ बातें समझ लीजिए। तो अवसर लागत किसी भी विकल्प का त्याग न होकर दूसरे सर्वश्रेष्ठ विकल्प का त्याग है। दूसरे सर्वश्रेष्ठ विकल्प यानी पहले मान लीजिए हमने चूज कर लिया कि अब हमें मशीन बनाना है, मशीन के अलावा दूसरा सबसे महत्वपूर्ण विकल्प क्या था, गेहूं, तो उसका त्याग कर रहे हैं। ये नहीं कि और भी फसलों का देखेंगे, नहीं, दूसरे सर्वश्रेष्ठ विकल्प का त्याग है। यह एक आवश्यक है क्योंकि दूसरे सर्वश्रेष्ठ विकल्प का उत्पादन उन्हीं साधनों की मात्रा द्वारा उतना ही लागत पर करना संभव हो रहा है। तो जैसे गेहूं भी एक ऐसा विकल्प था जो उस जमीन पे उगाया जा सकता था और अब मशीन उगा रहे हैं, तो जो उस जमीन पे पहले उगाया जा सकता था वो जब उसका हम त्याग करेंगे तो वही अवसर लागत या Opportunity cost बनती है। ये मैंने आपको डिटेल में भी समझा ही दिया था। अब इसका महत्व क्या है, उत्पत्ति के साधनों के वितरणों में, वितरण में सहायक। वितरण के सहायक मतलब डिस्ट्रीब्यूशन। आप रिसोर्सेस को कहां लगा रहे हैं, कहां डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। जैसे ये आपका साधन है भूमि, अब इस भूमि को आप गेहूं उत्पादन में लगा रहे हैं कि सीमेंट की फैक्ट्री के लिए लगा रहे हैं, कि गेहूं उत्पादन में इतना लगा रहे हैं, इतना सीमेंट के लिए लगा रहे हैं। तो उत्पादन का जो साधन है, चाहे वो भूमि हो, श्रम हो, पूंजी हो, उसका आप डिस्ट्रीब्यूशन अलग अलग चीजों के प्रोडक्शन के लिए कैसे कर रहे हैं, यही इंपॉर्टेंट है। तो अवसर लागत का सिद्धांत उत्पादन साधनों के वितरण में सहायता प्रदान करता है। इस सिद्धांत के अनुसार एक साधन को एक प्रयोग में कम से कम इतना अवश्य मिलना चाहिए जितना कि उसे वैकल्पिक प्रयोग मिल सकता है। बिल्कुल ठीक बात है। यानी ये जो भूमि है उसको सीमेंट उद्योग के लिए उसको इतना जरूर मिले जितने में वो गेहूं उगाता था। यानी जो साधन है उसका पूरा इस्तेमाल हो, ये नहीं कि गेहूं भी कम कर दिया और उसको पूरा यूज सीमेंट के लिए भी नहीं कर रहे हैं, ऐसा नहीं है। तो अगर उतना ही इस्तेमाल दूसरे के लिए कर रहे हैं तो पहली जो त्याग की गई वस्तु है या दूसरा जो सर्वश्रेष्ठ विकल्प था उसकी जो त्याग की गई वस्तु की जो वैल्यू होगी वो अवसर लागत कही जाएगी।
फिर लागत में परिवर्तन की व्याख्या करता है अवसर लागत। यह विचार इस तथ्य को स्पष्ट करता है कि एक उद्योग की लागत किस सीमा तक अपने उत्पादन के साथ परिवर्तित हो सकती है। बिल्कुल ठीक बात है। जैसे एक उद्योग यदि अल्पकाल में विशेष साधनों को आकर्षित करके अपने उत्पादन को बढ़ाना चाहता है तो उसे उन साधनों की ऊंची कीमत देनी होगी, अर्थात उद्योग की औसत और सीमांत लागतें बढ़ जाएंगी। ठीक बात है। यानी अगर मान लीजिए उसको दूसरे किसी प्रोडक्शन में लगाना है साधनों को, तो उसको ज्यादा सीमांत लागत देनी पड़ेगी, विकल्पों के लिए अधिक खर्च करना पड़ेगा। तो ये अवसर लागत से स्पष्ट होता है। अब अवसर लागत की कुछ लिमिटेशंस हैं। तो अवसर लागत का विचार विशिष्ट साधनों अर्थात जिन्हें एक ही प्रयोग में लगाया जा सकता है इसके संबंध में लागू नहीं होता है। मान लीजिए कोई ऐसा साधन है, भूमि है, जिस पर सीमेंट फैक्ट्री बनी नहीं सकती, केवल गेहूं उगाया जाएगा, वहां अवसर लागत का कंसेप्ट काम नहीं करेगा। काम तो वहां करेगा जहां साधनों का हम कई इस्तेमाल कर सकें, तब दूसरे के लिए इस्तेमाल करेंगे तो पहले वस्तु को छोड़ना पड़ेगा, वहां अवसर लागत काम करेगा। ये इसकी सीमा है। इस मतलब ये समझ लो कि अगर आप मान लो कोई व्यक्ति साइंटिस्ट है, उसे दूसरा कोई काम आता ही नहीं है, तो उसके जीवन में कोई अवसर लागत नहीं होगी। उसको भाई वो ऐसा थोड़ी कि उसको फिर साइंटिस्ट के काम छोड़ के कोई दूसरा काम मिल जाएगा और opportunity cost हो जाएगी, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। इस विचार की यह मान्यता है कि उत्पत्ति की साधन की कोई रुचि नहीं होती या उनमें पूर्ण गतिशीलता होती है, ये गलत है। साधन की कार्य विशेष के प्रति अपनी रुचि होती है, अतः उसकी हस्तांतरण करने की लागत उसकी वास्तविक अवसर लागत से अधिक होती है। ये बात भी कई बार लोग अवसर लागत को क्रिटिसाइज करने में बोलते हैं। जैसे बोलते हैं कि आपने बोल दिया कि भैया यहाँ पचास हजार की नौकरी थी और आपको मिल गई अब नई नौकरी अस्सी हजार की, तो आप बोलेंगे कि पचास हजार अवसर लागत है, तो ये सही नहीं है। केवल पचास हजार ही लागत नहीं है, हो सकता है पचास हजार वाली नौकरी में उसको ज्यादा सुकून हो, ज्यादा उसको आनंद आ रहा हो, मजा आ रहा हो, तो उसको जब अस्सी हजार वाले पे आप ले आए हैं तो केवल उसकी अवसर लागत पचास हजार नहीं है, जो उसने अपनी रुचि और आनंद को खोया है वो भी अवसर लागत का हिस्सा होना चाहिए। ये चीज आप नहीं काउंट कर रहे हैं, तो ये उसकी कमी के रूप में बताई जाती है। यह विचार पूर्ण प्रतियोगिता की मान्यता पर आधारित है। अगर पूर्ण प्रतियोगिता चल रही हो तभी अवसर लागत का कंसेप्ट लागू होता है, तो यह भी एक वास्तविकता से दूर पाया जाता है। और साथ में तो ये तो अवसर लागत का पूरा कंसेप्ट आप समझ गए कि एक को अगर पाना है तो दूसरे सर्वश्रेष्ठ विकल्प का त्याग करना पड़ेगा। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण जो आपको दिमाग में रखना है, जो मैंने आपको अभी समझाया था, वो है सीमांत अवसर लागत। इसको ध्यान रखिएगा, सीमांत अवसर लागत, जिसे marginal opportunity cost कहते हैं। और ये है, यहां वर्ड यूज करिएगा, एक अतिरिक्त, एक अतिरिक्त वस्तु के उत्पादन के लिए, वस्तु के उत्पादन के लिए दूसरे सर्वश्रेष्ठ, दूसरे सर्वश्रेष्ठ वस्तु की त्याग की मात्रा को सीमांत अवसर लागत कहते हैं, सीमांत अवसर लागत कहते हैं। यानी जब एक अतिरिक्त वर्ण है इंपॉर्टेंट है, इसका एक एक्स्ट्रा और बढ़ाने के लिए जितना यूनिट ये छोड़ना पड़ेगा वो सीमांत अवसर लागत कहलाएगी। ठीक है, इसको अंग्रेजी में क्या बोलेंगे? मार्जिनल। मार्जिनल वर्ड बहुत जगह यूज आएगा, आगे हम पढ़ेंगे marginal utility, marginal cost, marginal production, वहां हर जगह एक अतिरिक्त बात आएगी। सो marginal opportunity cost यानी the unit of sacrifice of the second best alternative for the production of another uh, product is called marginal opportunity cost. यानी किसी भी वस्तु की एक अतिरिक्त इकाई का अगर उत्पादन करना है तो पहली जो वस्तु त्यागी जा रही है, जो सबसे दूसरा इंपॉर्टेंट सर्वश्रेष्ठ विकल्प का जितना आप त्याग कर रहे हैं, वो सीमांत अवसर लागत कहलाता है। तो I hope कि आपको ये कंसेप्ट समझ में आया होगा। इसमें कहीं कोई डाउट या समस्या हो तो जरूर कमेंट बॉक्स में बता दीजिएगा। और बहुत डिटेल में ये पूरा चैप्टर हमने कवर कर लिया है। इसके एक एक पॉइंट्स, परिचय वाले पॉइंट से लेके जितना अर्थव्यवस्था है, अर्थव्यवस्था की केंद्रीय समस्याएं, उसके प्रकार, सकारात्मक और आदर्शात्मक अर्थशास्त्र, उत्पादन संभावना वक्र और अवसर लागत, ये सारी चीजें हमने डिटेल में कवर कर ली हैं। जरूर देख लेंगे, शेयर करिएगा, क्योंकि मैग्नेट ब्रेन्स एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां आप इसके वेबसाइट, एप्लीकेशन या इसके यूट्यूब मंच से ये सारे के सारे कोर्सेज बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट पढ़ सकते हैं, जिसके लिए ना तो आपको कोई पेड सब्सक्रिप्शन लेना है, ना ही किसी तरीके की आपको डिस्काउंट कूपन कोड की जरूरत है। हंड्रेड परसेंट फ्री है। हमारा जो सोशल मीडिया हैंडल है, ट्विटर, टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, फेसबुक, इसको तो जरूर फॉलो कर लीजिए और लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिएगा। तो मिलते हैं स्टूडेंट्स अब अगली वीडियो में अगले नए कंसेप्ट के साथ। कंप्लीट चैप्टर रिवीजन भी देखेंगे। तब तक अपना ध्यान रखिए। टेक केयर, बाय बाय।